Back to the pole shift. अब ये एक सवाल है जो तीन पेजेस का है, तो थोड़ा सा लंबा है, प्लीज़ बेयर विथ मी। सत्रह सितंबर, और ये जानबूझ के मैंने एंड के लिए रखा था क्योंकि ये 2006 का है और इसके अंदर सवाल तो वही था पोल शिफ्ट का कि क्या होगा क्या नहीं होगा। तो जवाब को वो देते हैं कि कुदरत को पोल शिफ्ट की ज़रूरत नहीं है क्योंकि धरती के लोग बहुत जल्दी मूल रूप से जाग रहे हैं। बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है, वो बता नहीं पा रहे, लेकिन वो उसके बारे में बात कर नहीं सकते और उनके अंदर इतना आत्मविश्वास नहीं है कि <clears throat> कि वो कुछ कहें। वे इतने आश्वस्त नहीं हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है इसके बारे में वे अपने आसपास की दुनिया से कुछ भी कह सकें। Don't we know how that feels? हम सबको पता है कि जब हम कुछ बोलते हैं तो हमारे आसपास के लोग किस तरह से रिएक्ट करते हैं। तो शुरू शुरू में हमने बोलना शुरू किया और उसके बाद अब चुप्पी थार ली। तो लेकिन जो उनके साथ हो रहा है वो ये है कि वो जाग रहे हैं और महसूस कर रहे हैं कि खुद की अच्छाई और अन्य लोगों की अच्छाई शासन पर निर्भर नहीं हो सकती। मतलब अच्छाई का मतलब उनकी बेहतरी, वो शासन के ऊपर निर्भर नहीं है बल्कि केवल स्वयं पर और स्थानीय क्षेत्र में <clears throat> स्वयं के बारे में दूसरों पर निर्भर हो सकती है। One second, but can not only can only depend upon the self and other selves in the local area. मतलब हमारे आसपास, अरे बाप रे बैटरी। तो उनके साथ जो हो रहा है वो ये है कि वे जाग रहे हैं और महसूस कर रहे हैं कि उनकी अपनी अच्छाई और उनकी अपनी बेहतरी उन पर और उनके आसपास के लोगों पर निर्भर है, ना कि गवर्नमेंट के ऊपर, बल्कि केवल स्वयं और स्थानीय क्षेत्र में स्वयं के बारे में दूसरों पर निर्भर हो सकती है। अ, स्वयं के बारे में, local area about the self, मतलब अपने आसपास, स्वयं के बारे में नहीं, अपने आसपास, मतलब अपना परिवार, अपने पड़ोसी, ताकि अधिक से अधिक <clears throat> लोग सरकार और बड़ी संस्कृति के रेडार के तहत किए गए सहयोग और शांति की संभावनाओं के प्रति जागृत हो रहे हैं।
गवर्नमेंट के रेडार में तो हैं, लेकिन बहुत सारे लोग जागृत हो रहे हैं और एक दूसरे को जगा रहे हैं। हमारा मानना है कि इस बात की ज़बरदस्त संभावना है कि प्यार, रोशनी और सहयोग के ये क्षेत्र बढ़ने लगेंगे, क्योंकि प्यार करने वाले लोग दूसरे प्यार करने वाले लोगों को ढूंढ लेंगे और जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में स्थानीय समस्याओं को हल करने के लिए स्थानीय समूह बनाया जाएगा। हालाँकि इस समय की तस्वीर, मतलब इस समय जो हालात हैं, किसी मानव निर्मित आर्मगेडॉन की संभावना के बावजूद स्नातक और फसल के समय की तस्वीर है, हार्वेस्ट के समय की तस्वीर है, जो पहले से ही हो रही है। <clears throat> मतलब कि हार्वेस्ट तो 1987 में ही उसने बोला था कि दो साल से शुरू हो चुकी है, तो हार्वेस्ट तो बहुत टाइम से शुरू हो चुकी है। और ये जो जो भी तुम्हें नज़र आ रहा है, ये इंसान का बनाया हुआ आर्मेगेडॉन, मतलब कि प्रलय एक तरह से, उसके बावजूद ये हार्वेस्ट जो है वो हो रही है। आपके बहुत से लोग पहले ही स्नातक हो चुके हैं, ग्रेजुएट हो चुके हैं पिछले तीस वर्षों से, मतलब 2006 से पहले अगर आपके परिवार में या जान पहचान वालों में अगर किसी की मृत्यु हुई है तो पॉसिबल है कि वो ग्रेजुएट हो गए हों। पिछले तीस वर्षों से आप प्रजनन की सामान्य प्रक्रियाओं से गुजरने वाले बच्चों के रूप में procreation, as children coming through the normal process of procreation, मतलब पिछले तीस सालों से आपके पास जो बच्चे <clears throat> पैदा हो रहे हैं वो चौथी घनत्वता से आए हुए वॉन्डरर्स हैं जो यहाँ से ग्रेजुएट करके जा चुके हैं और उनको ये एहसास हुआ कि अब क्योंकि वो चौथी घनत्वता में पहुँच चुके हैं तो अब उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और उन्होंने ये फैसला किया कि मतलब बहुत ही स्वाभाविक तरीके से कि वो दूसरों की सेवा के लिए यहाँ पर धरती पर वापस आना चाहते हैं और यहाँ के लोगों को अपनी चेतना का विस्तार करने में और उसे चौथी घनत्वता की ओर ग्रेजुएट करने में मदद करना चाहते हैं। यहाँ पर एक जो लाइन है उसको मैं ज़रा पढ़ के सुनाती हूँ। ग्रह के बाकी हिस्सों को उनकी चेतना को मूल्य प्रणालियों में स्थानांतरित करने में मदद करना चाहते हैं चतु चौथी घनत्व ऊर्जा के अनुकूल, के उनकी चेतना चौथी घनत्वता के ऊर्जा के अनुकूल हो।
मुझे तो लगता है पा भी चौथी में जाके ही वापस आए हैं। जैसे ही आप चौथी घनत्व के आने वाले कंपनों और ऊर्जा की कई तरंगों के प्रति एक निडर रवैया अपनाना शुरू करते हैं जो प्रक्रिया को तेज कर रही है, हम कहेंगे, या जिसे ये उपकरण केंद्रीय सूर्य के रूप में जानता है, उससे इसे उचित रूप से परिपक्व होने में मदद कर रहा है। वहाँ वृद्धि हो रही है। Uh, wait, wait, wait. As you begin to settle into a fearless attitude towards the incoming by and many waves of the energy that are hastening, hastening the process, shall we say, the, or helping it mature appropriately from this instrument known as the central sun, there are increasing possibilities, probabilities. For, मतलब जैसे जैसे आपके मन में चौथी घनत्वता में जाने का डर खत्म हो रहा है और एक आत्मविश्वास आ रहा है, और जिस आत्मविश्वास के साथ आप चौथी घनत्वता की तरफ बढ़ने की तैयारी कर रहे हो, वैसे वैसे ऊर्जा की ऐसी लहरें आ रही हैं जो इस प्रक्रिया को तेज कर रही हैं और इसे सही तरीके से मैच्योर होने में मदद कर रही हैं, बढ़ने में मदद कर रही हैं आपके सूरज की तरफ से। अब यहाँ पर वो सोलर फ्लेयर्स की बात कर रहा है। आपको याद होगा कुछ महीने पहले मैंने सोलर फ्लेयर्स और पोल शिफ्ट के ऊपर एक सेशन किया था सोलर फ्लेयर्स के बारे में। तो यहाँ पर भी ये वही बात कर रहा है कि आपके सूरज से जो सोलर फ्लेयर्स आ रहे हैं वो आपके, अगर मुझे नहीं पता आप में से किसी को ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आपके सर के दोनों तरफ अगर आप मेडिटेशन कर रहे हो तो आपके कभी वो जो कहते हैं ना, अ, रोंगटे खड़े होता है, होते हैं, हैं, तो जब रोंगटे खड़े होते हैं तो कैसा एहसास होता है, वैसा एहसास, बड़ा ही नर्म और प्यारा सा एहसास आपके कभी राइट साइड में होगा, कभी लेफ्ट साइड में होगा, कभी पीछे होगा, कभी यहाँ होगा, ज़्यादा करके राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट में होता है, यहाँ पीछे की तरफ। तो वो अगर आपको होता है तो वो सोलर फ्लेयर्स के बारे में, के वजह से है। और ऐसे में आपको ग्राउंडिंग, वैसे भी जब सोलर फ्लेयर्स होते हैं तो ग्राउंडिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और ग्राउंडिंग होनी चाहिए। तो, अ, ग्राउंडिंग के बहुत सारे तरीके हैं। आप हरी सब्जियां खा सकते हैं, फल और हरी सब्जियां अगर आप खाएं तो वो आपको ग्राउंडिंग में मदद करती हैं। जैसे आप बाहर कहीं नहीं जा रहे, लेकिन आप अनाज खाने के बजाय अगर आप सिर्फ हरी सब्जियां, सैलड, रॉ फूड, फल और सैलड खाएं तो, अ, मतलब दिन का एक मील आप सिर्फ रॉ रख, रख सकते हैं। तो वो अगर आप करते हैं तो वो आपको ग्राउंडिंग में मदद करता है। जैसे, अ, सिंग दाना, ओई, मैं बताती हूँ, ये पड़ा है यहाँ पर, इस तरह का नमक हल्दी डाल के मैंने उबाल लिया और ये आप खा सकते हैं। अब ये तो आप उबाल के खा सकते हैं, खा रहे हैं, कच्चा भी खा सकते हैं, पर कुछ लोगों को खांसी की शिकायत हो जाती है या उनको मैं तो कहूँगी वहम है कि कच्चा खाने से खांसी होती है। तो आ, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे ज़मीन के नीचे उगने वाली चीज़ें, बीटरूट हो गया, वो सैलड में खा सकते हैं, गाजर हो गई, शलगम को आँच के ऊपर सेक के खा लो, सैलड, मूली खा लो सैलड में, आ, इस तरह की चीज़ें आप खा सकते हैं, वो आपको ग्राउंडिंग में मदद करती हैं। और ख़ास करके अगर आप हरे पत्ते खाते हैं, जैसे कि पालक हो गया, मेथी हो गई, या बेबी पालक, छोटी छोटी बेबी पालक आती है, बेबी मेथी आती है, या आप अंकुर जो निकलते हैं उसको अगर आप ये चीज़ों को मिलाकर आप सैलड बनाते हैं और वो खाते हैं तो वो आपको ग्राउंडिंग में बहुत मदद करता है, आ, क्योंकि वो रूट्स होते हैं। तो वो कहते हैं कि जैसे जैसे वहाँ से सोलर फ्लेयर्स आ रहे हैं वैसे वैसे आ, ये ज़्यादा से ज़्यादा मुमकिन होता जा रहा है कि हर शख्स यहाँ धरती के ऊपर उनके साथ कुछ इस तरह के अनुभव हों जो उन्हें जागृत करें। और आ, वो आवश्यक रूप से भारी नहीं होंगे, क्योंकि भारी उस पर डिपेंड करता है कि आप अपनी ज़िंदगी में आने वाले उत्प्रेरकों के साथ कितनी ज़्यादा इमोशनल रिएक्शन देते हो। अच्छा, उत्प्रेरक भी तो बढ़ जाते हैं, तभी तो मेरे भी बढ़े हुए हैं। तो आप अपने जो ज़िंदगी में आने वाले उत्प्रेरकों की तरफ आप कितने इमोशनली स्ट्रांगली रिएक्ट करते हैं उस पर डिपेंड करता है कि आ, कितने भारी आ, अनुभव हैं। अगर आप उसे ठीक है, जो होना है होना है, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, आगे बढ़ो करके अगर आप कर सकते हो तो फिर वो आप पे बहुत ज़्यादा असर नहीं करेगा, भारी नहीं होगा, वो कह रहे हैं। हालांकि चौथे घनत्वता की ऊर्जाओं की प्रकृति सबसे पारदर्शी, ईमानदारी और सच्चाई में से एक है। तो अगर आप पारदर्शी और ईमानदार हो, सच्चे हो, सत्य सच में बिलीव करते हो ईमानदारी में, तो चौथी घनत्वता की ओर फिर आपके कैटलिस्ट बहुत लगते हैं इस तीसरी घनत्वता में। ठीक है, लगने दो, माँ की भैंस को डंडा मारा, लगने हैं तो लगने हैं, क्या करेंगे। पर सच्चा और ईमानदार और वो वो नहीं छोड़ना। I mean that's that's what I think.
Irrespective of who says what. Anyway, आगे वो कहते हैं कि I am so sorry, इस ऊर्जा के प्रकाश के तहत, या हम कहेंगे इस ऊर्जा के प्रभाव के तहत जो मन के भीतर है और अयोग्य या अवांछनीय के रूप में बंद कर दिया गया है, आम, जिसे आपने अपने दिल, दि, दि, मन में, अपने दिमाग में या कहीं पर भी ऐसे उस पर ढक्कन लगा दिया, बुच लगा दिया कि इस बारे में ना सोचना है, इस बारे में ना देखना है, इस बारे में ये तो नहीं, ये तो है ही नहीं, नहीं नहीं, ये तो ऐसा है ही नहीं। वो जो एक आपने अपनाना छोड़ दिया है, तो वो आपके अंदर की, वो आपके स्वभाव का वो हिस्सा, आपके आ, सोच का वो हिस्सा, आपके डर, आपके अंदर की नकारात्मकता के हिस्से जिनको आपने अपनाना छोड़ दिया है, उनकी बात ये कर रहे हैं कि उनको आपने बंद कर दिया है, वो आंतरिक कोठरी के छायादार अंतराल से बाहरी अभिव्यक्ति में स्थानांतरित हो जाएगा। इसका मतलब है कि ये जो रोशनी है, जो सोलर फ्लेयर्स आ रहे हैं, जो ईश्वर की रोशनी आ रही है, जो ऊर्जा आ रही है, ये जो है, इसके तहत आपके मन में वो सारी चीज़ें जिससे आप दूर भाग रहे हो, वो सारी चीज़ें बाहर आएंगी और बाहर सामने प्रकट होंगी, तभी कैटलिस्ट ज़्यादा लगते हैं, और बाहर आके प्रकट होंगी तभी आपको उस, आपको उसे अपनी ज़िंदगी में अपने अंदर से उसका उपचार करने का मौका मिलेगा। आपकी ज़िंदगी में ऐसे अनुभव होंगे कि कोई इंसान आपकी ज़िंदगी में या आपके अंदर की कोई सोच सामने आ जाएगी आपके, और जिस चीज़ से आप भाग रहे थे, जिस चीज़ को आपने अपने अंदर दबा के रखा हुआ था, या कोई इंसान जिससे आप भाग रहे थे या जिसको आपने अंदर, वो सामने आएगा ताकि आप उस इशू को टैकल कर सको। ये चाबी है समझने की कि वो जो ऊर्जाएं हैं जो आ रही हैं सूरज से, उनको कैसे टैकल करना है, मतलब अ, उनको कैसे समझना है, उनके साथ कैसे काम करना है। याद रखें कि नाइटहुड वो है जो योद्धाओं को प्राप्त होता है।
नाइटहुड वो है जो योद्धाओं को प्राप्त होता है। इन ऊर्जाओं के साथ काम करते समय आ, अपने आप को प्रकाश और सत्य के योद्धा के रूप में देखें, अपने आप को उग्र बनने दें। अच्छा, भीतर के हत्यारे, भीतर के झूठे, भीतर के व्यभिचारी, भीतर के आलसी, किसी भी अन्य विकृति को कठोर हवा या भीषण बारिश की शक्ति से आपके ध्यान में लाने से डरो मत। अच्छा, ऐसा क्या? मैं तो उसे अंदर ही अंदर रख रही हूँ, मतलब अपने अंदर से गुस्सा ही बाहर नहीं आने दे रही, और घुटन तो हो रही है। हवा में खड़े रहो, बारिश में महिमा करो और धन्यवाद दो। हैं? अरे मैंने सॉरी सॉरी एक पैराग्राफ ही मिस कर दिया मैंने। प्रतिरोध, जैसा कि ये उपकरण स्टार ट्रेक में कई बार बोर्ग की कही गई बात को याद करता है। बॉग, बॉर्ग करके कोई होगा स्टार ट्रेक में, मुझे तो याद भी नहीं। उसकी कई कही गई बात को कई बार याद करता है, बेकार है। प्रतिरोध। इन ऊर्जाओं का उद्देश्य उन व्यक्तियों की मदद करना है जो जागने का प्रयास कर रहे हैं, ताकि वे छाया के उन हिस्सों के आकार, बनावट, गंध और प्रकृति को देख सकें जिन्हें अभी तक आपके गोल मेज का हिस्सा बनने के लिए भर्ती नहीं किया गया है। गोल मेज का मतलब राउंड टेबल की बात कर रहा है वो। हाँ, मतलब गोल मेज का हिस्सा मतलब कि जहाँ पर एक मेज, जहाँ पर आप बैठ के डिस्कशन करते हैं, बात करते हैं। Round table of white knights मतलब मदद करने वाले जो योद्धा हैं, स्त्रियों का सम्मान करने वाले उस ग्रुप में अभी तक आपको शामिल नहीं किया गया है। स्त्रियों का सम्मान कहाँ से आ गया इसमें? Me recruited part of a round table of white knights. White knights का मतलब स्त्रियों का सम्मान नहीं, व्हाइट नाइट्स मतलब व्हाइट हैट्स, ब्लैक हैट्स की बात करते हैं। व्हाइट हैट्स मतलब कि जो सत्य की ओर तरफ हैं, अच्छाई की तरफ हैं। तो उन जो दूसरों की मदद करना चाहते हैं, दूसरों को बचाना चाहते हैं, उन लोगों के उस ग्रुप में अभी तक आपको शामिल नहीं किया गया है। उसके बाद वो कहते हैं याद रखें कि नाइटहुड, सॉरी मैं पहले पढ़ दिया था, ये वो है जो योद्धाओं को प्राप्त होता है। इन ऊर्जाओं के साथ काम करते समय अपने आप को प्रकाश और सत्य के योद्धा के रूप में देखें, अपने आप को उग्र बनने दें, भीतर के हत्यारे, झूठे, व्यभिचारी, आलसी, किसी भी अन्य विकृति को कठोर हवा या भीषण बारिश की शक्ति से आपको ध्यान में लाने से डरो मत। हवा में खड़े रहो, बारिश में महिमा करो, मतलब बारिश एंजॉय करो और धन्यवाद दो। Okay, if you say so.
जब आप इस उत्प्रेरक के लिए धन्यवाद दे रहे हैं तो आप अपने आप से गर्व और दिखावा मुक्त कर रहे हैं। मतलब वो भीतर के जो बोल रहे हैं ना कि खूनी, झूठा, ये वो, मतलब जो चीटर, फ्रॉड, आलसी, वो आपके अंदर जो है उसको देखना है, उसका उपचार करना है, दूसरों के साथ वैसा नहीं करना है। अपने अंदर की शैडो वर्क करने को बोल रहे हैं, अपने अंदर की उन बुराइयों को ढूंढ ढूंढ के निकालो और जुएं की तरह उठा उठा के बाहर फेंको। बेसिकली ये कह रहे हैं, अपने अपने आप को आज़ाद कर लो इन चीज़ों से, अपना उपचार करो। और आज मैं चार पाँच बजे healing music therapy, sorry music therapy के द्वारा हीलिंग कैसे करते हैं, आ, वो सेशन करने वाली हूँ रोशन के साथ। और he is amazing music therapist जो अपना साधारण म्यूज़िक इस्तेमाल करता है लोगों को हील करने के लिए, और बहुत लोगों को हील किया है। और I hope you will see that and use it if you need it. तो मैं तो सोच रही हूँ ये शैडो वर्क को काम uh, मतलब करने के लिए उसका एक बार इस्तेमाल करके देखूँ एक दो बार। तो जब आप इस उत्प्रेरक के लिए धन्यवाद दे रहे हैं तो आप अपने आप से गर्व और दिखावा मुक्त कर रहे हैं। आप रोज़मर्रा की दुनिया में मौजूद उन सभी उपकरणों से अपनी मानसिक जेबें खाली कर रहे हैं जिनसे चीज़ों को ठीक करने की अपेक्षा की जाती है। अच्छा, हाँ, मतलब उन अपनी उन बुरी स्वतः को देखकर आप उसे अपने अंदर से बाहर निकाल रहे हैं और आ, दिमाग की पॉकेट से उसे खाली कर रहे हैं, क्लटर, डीक्लटर कर रहे हैं। आप अपने आप को इन उपकरणों से खाली कर रहे हैं क्योंकि जो चीज़ आप पर हमला कर रही है उससे तीसरे घनत्व के स्तर से निपटा नहीं जा सकता है। इसका निपटारा चौथे घनत्व के स्तर से किया जाना है। इसकी कोई चिंता नहीं है कि इसका क्या मतलब है मेरे दोस्तों, क्योंकि आपने इसे कई बार कई अलग-अलग तरीकों से सुना है। आप प्यार में हैं, आप हल्के हैं, जो कुछ भी हैं वह सब आप ही हैं। आप कहीं नहीं जा रहे हैं, आप कभी जोखिम में नहीं हैं।
You are giving thank, मतलब इस उत्प्रेरक के लिए आप शुक्रिया कर रहे हैं और अपने अंदर की जो खुद से आप झूठ बोल रहे थे, जो घमंड था या जो कुछ भी था, उससे आप खुद को आज़ाद कर रहे हैं। अपने दिमाग से वो रोज़मर्रा की ज़िंदगी को फिक्स करने के लिए आप अपने दिमाग से जो कचरा है वो साफ कर रहे हैं। और इसको साफ करना इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब तक आप इसके साथ इस तीसरी घनत्वता में जूझेंगे नहीं, तब तक आप आगे कैसे बढ़ेंगे। उसको कचरे को साफ करना ज़रूरी है और इसे चौथी घनत्वता के लेवल से साफ करना ज़रूरी है कि वहाँ पर इन चीज़ों का कोई मोल नहीं है, इन चीज़ों का कोई काम नहीं है, तो इन चीज़ों को मुझे अपने अंदर से निकालना है, तभी तो आप चौथी में जाएंगे, तभी तो ग्रेड बनेगी और ग्रेजुएशन होगी। इसका मतलब ये नहीं है कि आ, मतलब इस इसमें there is no concern as to what this means. You have heard it many many times in different ways. मतलब इसका मतलब बेसिकली ये है कि आप ही प्रेम हो, आप ही प्रकाश हो और आप ही सभी कुछ हो। आप कहीं नहीं जा रहे हो, आपको कुछ नहीं हो रहा है, आपका, आप कभी खतरे में नहीं हो, क्योंकि आप इस शरीर तो हो ही नहीं, आप तो आत्मा हो। और जब आपको अपनी आत्मा धारा की शाश्वत और अनंत प्रकृति का एहसास शुरू होना होना शुरू हो जाता है, जब आपको एहसास होता है कि आप इस समय विशेष रूप से इस सत्य और इस चमकदार रोशनी से प्रभावित होने के लिए यहाँ हैं, तो ये एहसास आपको अपने आप को मजबूत करने में मदद कर सकता है। इस अवसर का लाभ उठाने का संकल्प, इस आपको मदद कर सकता है कि आप इस अवसर, अवसर का लाभ उठाने का संकल्प करें। To firm up a determination to take advantage of this opportunity. अच्छा, तो इस अवसर का लाभ उठाने का आप संकल्प करें, इसमें आपको मजबूत करने में मदद करता है, इस इरादों को मजबूत करने में मदद करता है। आप जो देखते हैं उसके लिए आप जिम्मेदार नहीं हैं, मतलब जो आ रहा है उसके लिए आप जिम्मेदार नहीं हैं, जो होने वाला है देखते हैं नहीं, जो होने वाला है। आपकी जिम्मेदारी का क्षेत्र ये है कि आप कैसे प्रतिक्रिया देते हैं, कि मतलब आप उसको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं। ये शहादत का आह्वान नहीं है, बल्कि ये नैतिक आचरण का आह्वान है। ये जीवन को एक आध्यात्मिक पवित्र खेल बनाने के लिए एक प्रोत्साहन है। <clears throat> जिसमें आप खुद को उस स्थिर बिंदु से आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं जहाँ <clears throat> आप न तो दूसरों से बहुत प्यार करते हैं और न ही खुद से, है? किसी से भी ज़्यादा प्यार नहीं करना है, न दूसरों से न खुद से। एक अध्यात्म के पवित्र खेल में आपको आगे बढ़ना है उस जगह से जहाँ आप किसी से प्यार नहीं करते, ना खुद से करते हैं। हैं? अच्छा, मतलब इतना ज़्यादा प्यार नहीं करना है कि सेल्फिश हो जाओ। मेरे ख्याल से तो ये बोल रहा है, हम आपको चुनाव करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, यदि मतलब चुनने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। यदि आ, दूसरों की सेवा में ध्रुवीकरण करना चाहते हैं तो इस एहसास के साथ दूसरों की ओर देखना शुरू करें कि आप उनकी मदद करने के लिए यहाँ हैं, जैसे वे आपकी मदद करने के लिए यहाँ हैं। अपने दिमाग को इस रचनात्मक प्रश्न के लिए खोलें कि आप कौन सा बीज बो सकते हैं जो मददगार हो सकता है। आपने उन ऊर्जाओं के अनुभव के बारे में भी पूछा जो उन लोगों द्वारा महसूस की जाती हैं जो इस समय उन कार्यों के माध्यम से आगे बढ़ना संभव नहीं पाते हैं जो दिल को खोलते हैं। मतलब कि जब आपने पूछा कि वो पोल शिफ्ट होगा और ऊर्जाएँ आएँगी या सोलर फ्लेयर्स आएँगे, तो उन लोगों को उसके बारे में समझ में नहीं आता जिन्होंने अभी तक अपने दिल के दरवाजे खोले नहीं हैं, प्यार में बहे नहीं हैं, तो उन्हें उसका एहसास, उसका अनुभव नहीं हो रहा है। उन संस्थाओं को दो बहुत अलग श्रेणियों में विभाजित किया गया है। हम सबसे पहले उन लोगों की श्रेणी के बारे में संक्षेप में बात करेंगे जो जागे ही नहीं है, उन्होंने ध्रुवीकरण नहीं किया है और इसलिए वे इस समूह के समान जीवन स्तर का अनुभव नहीं कर रहे जिसने ये प्रश्न पूछा है। Same level of life as this group, मतलब ये जो ग्रुप है जिसने ये सवाल पूछा है उनकी तरह के जिंदगी का अनुभव उनको नहीं हो रहा है क्योंकि वो दूसरे लोग तो पूरी तरह सोए हुए हैं। वे जीवन में आगे बढ़ने की स्थानीय सांस्कृतिक प्रतिक्रियाओं में पूरी तरह से शामिल हैं। थ्री डी लाइफ ऐसी संस्थाओं के लिए स्नातक, ये संक्षेप में बोलने वाला था ना, ऐसी संस्थाओं के लिए स्नातक और फसल प्राप्त करना काफी संभव है। Wait a minute. They are completely involved in the local cultural process of moving through life. It is quite possible uh, experiencing the same level of life as this group which has asked this question.
ओके, तो ऐसी संस्थाओं के लिए स्नातक और फसल प्राप्त करना काफ़ी संभव है, हार्वेस्ट होना, ग्रेजुएशन करना, क्योंकि स्नातक और फसल की ऊर्जाओं के बिना बिना फसल की ऊर्जाओं के का बिना शर्त प्यार से लेना देना है। ये कोई किताब उन्मुख परीक्षा नहीं है, मतलब कि ग्रेजुएशन और हार्वेस्ट अगर करवानी है तो बिना शर्त के सभी लोगों से प्यार करना है और इसकी तुम्हें कोई रूल बुक नहीं मिलेगी कि ऐसे कैसे करते हैं कैसे नहीं करते हैं, ये बस आपको करना है। आ, ये कोई सूचना उन्मुख क्षेत्र नहीं है। आपकी मुख्य के मृत्यु के समय अंतिम मात्र आपका कंपन होगा। Will be simply be a vibration at the time of your death. तो मरते वक्त आपकी जो कंपनता होगी उस पर निर्भर है। यदि ये चतुर्थ घनत्व वाला कंपन है तो आप स्नातक हो जाएंगे, मतलब आप ग्रेजुएट हो जाएंगे अगर आपकी कंपनता चौथे घनत्व से मैच होती है। यदि आपका कंपन अभी भी पृथ्वी के दृष्टिकोण से सांसारिक चीजों में शामिल है तो आप पृथ्वी जैसे ग्रह पर तब तक समय बिताना जारी रखेंगे जब तक कि आपकी उत्सुकता और और अधिक के लिए आपकी भूख आपको उस विशेष तथाकथित बॉक्स से आगे बढ़ने के लिए प्रेरित नहीं करती। मतलब कि लालच मोह माया से जब तक इस तीसरी थर्ड डेंसिटी से आगे नहीं बढ़ते हो, मतलब मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए ये भी चाहिए वो भी चाहिए, ये जब तक आपके अंदर खत्म नहीं होता है और आप हर एक की सेवा और सभी से प्यार के रास्ते पर जब तक खत्म नहीं हो, मतलब जब तक नहीं चलते, तब तक आप चौथी घनत्वता में जाने के बजाय थर्ड डेंसिटी में जन्म लेते रहोगे, लेते रहोगे, लेते रहोगे, फिर भुगतो। हालांकि जो लोग नहीं जागे हैं वे अच्छी तरह से बीमारी का अनुभव कर रहे होंगे। <laughs> मतलब अच्छी तरह से, मतलब काफी तरह से आ, बीमारी अनुभव कर रहे होंगे, जीवन छोटा कर रहे होंगे, क्योंकि शरीर मन आत्मा का पर प्रहर करने वाली सत्य से भरी ऊर्जाओं से निपटने में कठिनाई हो रही है। जब शरीर मन आत्मा का परिसर सक्षम नहीं होता है सत्य को सहन करना या ये भी एहसास करना कि सत्य कैसा दिखता है। तो जो लोग नहीं जागे हैं, जो लोग सत्य को नहीं पहचान रहे हैं कि धरती खत्म होने वाली है, फोर्थ डेंसिटी आने वाली है, सबको मरना है, जो लोग अपने खाने पीने का ध्यान नहीं रख रहे, उनकी जिंदगी छोटी होती जाएगी, वो बीमार पड़ते जाएंगे, क्योंकि चौथी घनत्व फोर्थ डेंसिटी की ऊर्जा शुरू हो चुकी है। तो थर्ड डेंसिटी में अगर आप इस तरह का खाना खाते हैं जो शुद्ध नहीं है, पवित्र नहीं है, ऑर्गेनिक नहीं है, या इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, केमिकल रासायनिक चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, तो वो आपके शरीर में बीमारियाँ पैदा करेगा और आपकी ज़िंदगी छोटी हो जाएगी। आप मरोगे तो सही, लेकिन आपको आ, आ, क्या कहते हैं, तीसरी घनत्व में वापस पैदा होना पड़ेगा। तो आ, वो कहते हैं कि जो सत्य की ऊर्जा है और सत्य जो है आपके शरीर, मन, आत्मा की तरफ बढ़ेगा, मतलब आएगा, जैसे ऊर्जा sun की आ रही है, सोलर फ्लेयर्स की आ रही है, वो आपके मन, शरीर, आत्मा की तरफ जब आता है तो हो सकता है कि सत्य को आप बर, वो लोग जो नहीं जागे हैं बर्दाश्त नहीं कर पाए या पहचान ही नहीं पाए कि सत्य क्या है, कि सत्य कैसा दिखता है, कि अगर आपकी ज़िंदगी में आ, कोई कैटलिस्ट आपकी लाइफ में आ रहा है तो आपको पहचानने में ही नहीं आ रहा कि ये कैटलिस्ट है। This is in a way unfortunate and yet in another way it is a natural. एक minute, let me read this. ये एक तरह से दुर्भाग्यपूर्ण है और ये एक अन्य तरीके से ये उस इकाई का स्वाभाविक सहवर्ती है, कॉन्कमिटेंट, जिसने किसी स्तर पर इस समय सचेतन आध्यात्मिक कार्य नहीं करने का निर्णय लिया है। ओ, उस इंसान का, उसने मतलब एक तरह से कसम खा ली है कि मुझे जागना नहीं है, मुझे spiritual spiritual नहीं होना है, मुझे इसी थर्ड डेंसिटी की लाइफ को जीना है, तो फिर भुगतेंगे। जब किसी इंसान ने आगे न बढ़ने का निर्णय लिया है तो ये आ, होना ही है कि उसके पीछे की ओर बढ़ना शुरू कर दे, मतलब कि वो चौथी घनत्वता की तरफ जाने के बजाय तीसरी घनत्वता में और पीछे चला जाए और इस मैट्रिक्स में, माया जाल में फंसता चला जाए। और आप देखते हैं मेरे दोस्तों के उनमें से कई लोग जो आपकी मान्यताओं में कट्टरपंथी है, मतलब जिनकी, जो अपनी मान्यताओं में, तो जिनकी मान्यताओं में कट्टरपंथी है और अपनी हट धर्मिता और सिद्धांत में बहुत कठोर हैं, ये जिस भी धार्मिक या राजनीतिक व्यवस्था पर लागू होता है, उनमें डर का संकुचन और सभी चीज़ों को एक ही नज़र में देखने की प्रवृत्ति होती है। काले और सफ़ेद, ब्लैक एंड वाइट टोन्स में, मतलब ये अच्छा है, ये बुरा है, ये ऐसा ही होना चाहिए, वो वैसा ही होना चाहिए, वो कॉम्प्रोमाइज करना नहीं जानते या ग्रे शेड्स को पहचानने से मना कर देते हैं। जबकि वास्तव में ये वास्तव में एक इंद्रधनुषी ब्रह्मांड है जिसमें हर तरह के रंग हैं, न सिर्फ काला और सफ़ेद बल्कि भूरे के शेड्स भी हैं, ग्रे शेड्स भी हैं, बल्कि उज्जवल और रचनात्मक रंगों का सबसे अपमानजनक संयोजन है, क्योंकि संस्थाओं में भावनाएँ हैं, पीड़ा व्यक्त करते हैं और सभी प्रकार के रंगों को पाते हैं।
ऊर्जा अधिक से अधिक सत्य, अधिक से अधिक प्रकाश, अधिक से अधिक अनुग्रह। वेट अ सेकेंड। तो वो कहते हैं कि उनको सिर्फ ब्लैक एंड वाइट दिखता है, जबकि ब्रह्मांड में आ, हर रंग है, इंद्रधनुषी और काले सफ़ेद के साथ बहुत सारे ग्रे रंग हैं और हर रंग के नौ टोन्स हैं। इंद्रधनुष के नौ रंगों के नौ टोन्स हैं और दो रंगों के बीच का जो रंग आता है, जैसे लाल और पीले के बीच नारंगी आता है, पीले और हरे के बीच कुछ और रंग आता है, हरे और नीले के बीच कुछ और रंग आता है। तो इस तरह से हर रंग के बीच में भी अलग-अलग टोन्स हैं और हर रंग के खुद के अंदर भी नौ टोन्स हैं और शायद ज़्यादा ही होंगे। तो वो कहते हैं कि हर तरह का रंग है और ये रोशनी है आ, इस तरह से। But the most outrageous combination of bright and as entities have, मतलब जो सबसे बेहतर या सबसे सुंदर है वो है हर तरह के चमकदार रंग जो लोग अपनी भावनाओं से व्यक्त करते हैं, अपने दुख को व्यक्त करते हैं, अपनी आ, हर तरह की ऊर्जा को व्यक्त करते हैं, सत्य को व्यक्त करते हैं, रोशनी को व्यक्त व्यक्त करते हैं। और वो समझते हैं कि एक कोहिरेंट, कोहिरेंट को क्या बोलते हैं, कोहिरेंट सुसंगत होना शुरू हो जाता है। ओके, जिससे वे जो समझते हैं या महसूस करते हैं वह सुसंगत होना शुरू हो जाता है और वे एक आध्यात्मिक कद प्राप्त करना शुरू कर देते हैं। Okay, all right, this is, फिर वो आगे कहते हैं ये उस तरह का काम है जो एक इंसान को किसी को तीसरे घनत्व उत्प्रेरक के साथ चौथे घनत्व के तरीकों से निपटने के लिए तैयार करना शुरू करता है। मतलब यहाँ पर जब तक आप उससे नहीं निपटेंगे तो चौथे घनत्व में आप उसे नहीं निपट पाएंगे या वहाँ पर उसकी ज़रूरत नहीं है, तो उसे यहीं पर अपना क्लटर को यहीं पे छोड़ के जाना है। अपने जितने ex boyfriend, girlfriend, current boyfriend, girlfriend, पति पत्नी, जो भी, सबको यहीं छोड़ जाओ। डिटैच। अंतिम श्रेणी निश्चित रूप से वे सेवा से स्वयं उन्मुख संस्थाएं हैं जिन्होंने निर्णय लिया है कि निर्माता के लिए उनका रास्ता खुद को अधिक से अधिक विशुद्ध रूप से प्यार करना है और उन संस्थाओं को अपनी ओर आकर्षित करना है, उनकी मदद करेंगे और फिर उन्हें काम पर लगाएंगे।
ओ, तो ये जो खुद की सेवा के जो लोग हैं उन्होंने तो तय कर लिया है कि ईश्वर तक पहुंचने का रास्ता उनके लिए खुद से प्यार करना है और उतनी शुद्धता से अपनी तरफ उस तरह के लोगों को आकर्षित करना है जो उन्हें अपने इस काम में मदद करेंगे और फिर वो लोग उनसे, उन्हें अपना गुलाम बना के उनसे अपना काम करवाएंगे। इस तरह आपके काफ़ी सारी संस्थाओं में, ऑर्गेनाइजेशंस में, मल्टीनेशनल, कॉरपोरेट, गवर्नमेंट, हर तरह की आपकी आर्मी, आपकी पुलिस, आपकी धार्मिक संस्थाओं में हर जगह जगह पर इस तरह के लोग आपको मिलेंगे। दूसरों की सेवा की ध्रुवता का सत्य उतना ही व्यवहार्य है जितना स्वयं की सेवा की ध्रुवता का सत्य, न अधिक और न कम। अच्छा, तो ये दोनों ही रास्ते जो हैं मतलब अपनाए जा सकते हैं, इसलिए ये आश्चर्य अपनाए जा सकते हैं, मतलब दोनों एक ही, दोनों ही ईश्वर की तरफ जाते हैं, कोई कम कोई ज़्यादा नहीं है। आप कोई भी रास्ता चुन सकते हैं, लेकिन हमने Lawofone में अब तक ये तो समझ ही लिया है कि खुद की सेवा के रास्ते में आगे जाके जो परेशानियां होती हैं वो कितनी भयंकर होती हैं। इसलिए ये आश्चर्य की बात नहीं है कि कुछ संस्थाएं सेवा से स्वयं ध्रुवता का चयन करती हैं और हम उस मतलब कॉन्फेडरेशन को वो कह रहे हैं कि हम उस ध्रुवीकरण के नहीं हैं और उस तरफ हमें कभी कोई आकर्षण हुआ भी नहीं। और हमने पाया कि इस सूरज के आ, उसका जो सिस्टम है सूर्य का, जो ये सौर मंडल है या ब्रह्मांड है रचयिता का, तो जिसका हम एक हिस्सा हैं, उसका मेन उद्देश्य या उनका झुकाव दूसरों की सेवा की तरफ है। मतलब कि रचयिता का और सूर्य का झुकाव दूसरों की सेवा की तरफ है, तो इसलिए हम वो पथ ज़्यादा पसंद करते हैं। और हमें ये पता चलता है कि आ, ये एक बहुत ही सीधा रास्ता है, मस्कुलर पाथ। आ, अच्छा, मतलब ये ताकतवर है। आई थिंक मस्कुलर से मेरा मतलब वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि ये सीधा और बहुत ही ताकतवर रास्ता है, यहाँ पर बहुत मज़ा आता है और यहाँ पर हार्वेस्ट बहुत अच्छी होती है अगर इंसान इस रास्ते पर चले, दूसरों की सेवा के रास्ते पर। और आ, ये सीधा इसलिए है क्योंकि एक बार आप इस रास्ते पर चलना शुरू कर दिए तो यहाँ आके इंसान को अपनी ध्रुवीकरण को बदलना नहीं पड़ता। जैसे खुद की सेवा के रास्ते वालों को छठी घनत्वता तक पहले तो पहुँचते नहीं है, पहुँच गए गलती से तो उन्हें अपना ध्रुवीकरण बदलना पड़ जाता है, स्विच करना पड़ता है, और उनके लिए वो सिर्फ एक हद तक अपनी सेवा कर सकते हैं, उसके बाद उन्हें भी दूसरों की सेवा की तरफ आना ही पड़ता है। लेकिन from the stand point of an entity, मतलब आपके, आप लोगों में से अगर कोई चुनना चाहता है दूसरों की सेवा या खुद की सेवा की तरफ, तो आप दोनों में से कोई भी चुन सकते हो। जिन लोगों ने अभी तक अपने दिल के दरवाजे नहीं खोले हैं, लोगों से बिना किसी शर्त के प्यार करना और उनकी सेवा करना नहीं सीखा है, क्योंकि उनको करना नहीं है, तो वो उनका अपना एक चेतन, अ, मतलब ये उनकी अपनी जानकार, अ, चुनाव है, अपनी जानिब में वो ये चुनाव कर रहे हैं और वो खुद की सेवा के रास्ते पर चल पड़े हैं। और जो ऊर्जाएँ होंगी, अ, कंपनता और जो ऊर्जाएँ होंगी, अ, वो उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं देंगी, क्योंकि ऐसे लोगों ने, ओह रियली, स्वयं की सेवा के इकाई के सचेत पसंद है कि सचेत पसंद है, आने वाले कंपन विशेष रूप से परेशान करने वाले नहीं होंगे। ऐसी संस्थाओं ने लंबे समय से खुद को सबसे कठोर अनुशासन के तहत रखने का विकल्प चुना है। भावनात्मक प्रभाव उनके काम नहीं आता, किसी भी तरह से नियंत्रण से बाहर रहना उनके काम नहीं आता, हमेशा कंट्रोल में रहते हैं। नतीजतन वे कठिन उत्प्रेरक की आश्चर्यजनक मात्रा के साथ बहुत अच्छी तरह से सामना करते हैं। आ, कितना भी मुश्किल उत्प्रेरक लग जाए वो उसका सामना बहुत अच्छी तरह से करते हैं, क्योंकि उन्हें वास्तव में खुद से प्यार करने की इच्छा में दृढ़ रहना होता है और उस कठिन ध्रुवता में किसी भी तरह की प्रगति करने से पहले बहुत आश्वस्त होना होगा। बाप रे, मुश्किल है, थोड़ा सा रह गया। तो वो कहते हैं कि हम नहीं देखते कि आ, विश्व सब सतह का एक बड़ा हिस्सा उन लोगों से भरा हुआ है जिन्होंने से खुद की सेवा का विकल्प चुना है। बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं ये, मतलब बेसिकली। तो जो लोग खुद की सेवा का रास्ता अपनाते हैं उनकी ये आ, आदत होती है, टेंडेंसी होती है कि उन्हें धरती के ऊपर ताकत अपनी आजमानी है, ताकत सबके ऊपर ताकत का जोर चलाना है। अपने अंदर भी वो खुद पर भी बहुत कंट्रोल रखते हैं और बहुत सशक्त रहते हैं, इनर पावर। और इसके हिसाब से वो एक इस तरह का एक गवर्नमेंट या एक शासन प्रणाली तैयार करते हैं जिसमें दूसरों को अपना गुलाम बनाया जाना है, अपना गुलाम बनाना ही है। तो आ, हम ऐस, ऐसे लोगों से ये कहेंगे आ, जो इस रास्ते पर चलने की सोच रहे हैं कि एक बार अपने आसपास देख लो और सोच लो कि तुम क्या कर रहे हो और क्यों करना चाहते हो, आ, बेहतर रहेगा। अम, पूछा ये गया था कि धरती, प्रश्न में पूछा गया कि पृथ्वी ग्रह पर लोगों के दृष्टिकोण से दुनिया की स्थिति क्या है। इसका जवाब हम अच्छे से नहीं दे सकते, हमारे पास पृथ्वी ग्रह के लोगों का दृष्टिकोण नहीं है। लोग क्या सोचते हैं हमें क्या पता, हमें वो क्या सोचते हैं वो उसके बारे में हम बात नहीं करना चाहते। वो कह रहे हैं मतलब हमें नहीं पता वो क्या सोचते हैं क्या नहीं सोचते हैं, उनका क्या नजरिया है। हमारा दृष्टिकोण कुछ हद तक अलग है। हमारे पास वो दृष्टिकोण है जो पैटर्न की पूर्णता को देखता है, इस ब्रह्मांड के पैटर्न की पूर्णता को, इस धरती के आ, आगे बढ़ने के पैटर्न की पूर्वता पूर्णता को। हम उस अर्थव्यवस्था को देख रहे हैं जिसके साथ आ, अपरिहार्य परिवर्तन का ये समय आगे बढ़ रहा है। मतलब कि हम ये देख रहे हैं कि आपकी जो इकोनॉमी है, आपकी जो अर्थव्यवस्था है, यहाँ पर वो आगे बढ़ रही है और उसमें बदलाव आने ही वाला है। वो बदलाव आएगा और वो आगे बढ़ेगी। आगे कैसे बढ़ेगी? वो कहते हैं कि हम आप सबको प्रोत्साहन देते हैं कि आप इस बात का एहसास करें कि आप में बहुत शक्ति है, आप में बहुत ताकत है और आप हर एक इंसान आप में से सूरज की तरह चमकता हुआ अनंत प्रेम से भरा हुआ एक एक अस्तित्व है आपका। और जब आप इस तरह से एक सर्कल में बैठते हैं और शाम ढलते के समय जब आप सभी एक इकट्ठा करके हम सभी को प्यार भेजते हैं या एक दूसरे को प्यार भेजते हैं और इस दुनिया को प्यार भेजते हैं, तो इस अपने खुले दिल से इस धरती को भी प्यार भेजो, दुनिया के लोगों को भी भेजो ताकि वो जागृत हों और ब्रह्मांड को भी भेजो। मतलब बेसिकली वो कह रहे हैं कि जब आप सब एक साथ बैठ के इस तरह मेडिटेशन करते हैं, प्रार्थना करते हैं और हमें बुलाते हैं, तो ऐसे में अपने प्यार की शक्ति को और बढ़ाओ और फैलाओ। फाइनली ख़त्म हुआ। पोल शिफ्ट के बारे में जो भी था वो और बहुत ज़्यादा नहीं था, जो था वो हो गया ख़त्म। अब नेक्स्ट सब्जेक्ट मेरे ख्याल से सैटरडे को पा के साथ कुछ सब्जेक्ट प्लान हो रहा था, देखते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट क्या होगा। अगर आपको लगता है कि कोई इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है जो जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं देखूँगी। अगर मुझे उस पर कुओ चैनलिंग का कुछ मटेरियल मिला तो मैं निकाल के आप मैं अ, निकाल के कंसोलिडेट करके, मतलब इकट्ठा करके अलग-अलग मेडिटेशन के क्वेश्चन आंसर्स को मैं कोशिश करूँगी करने की। Thank you so much, good bye, see you at five o'clock.